नमस्कार दोस्तों, आप सभी के हमारे YouTube चैनल Stock Journey में बहुत बहुत स्वागत है। पहला स्टॉक है वो है 281.25% की इसकी कल की गिरावट देखी जाए तो दोस्तों इसकी 3.7 से क्या इसका नाम है लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड। जैसा कि आप सब जानते हो लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्री एक बेहतरीन कंपनी है, स्मॉल कैप की कंपनी है, थोड़ा रिस्क ज़्यादा है बट अभी सस्ते में मिल रही है, बहुत सस्ते में इसका प्राइस आया हुआ है। और हमें क्या करना है, एसआईपी के थ्रू इसको नंबर ऑफ़ क्वांटिटी जोड़नी है। अगर हम इन कंपनियों के बुरे वक्त पे साथ देंगे दोस्तों तो ये आने वाले टाइम में हमारे पैसे को मल्टीप्लाई करके multibagger बना देंगे, आपको टेन टाइम्स भी दे सकते हैं दोस्तों। तो आपको इन स्टॉक्स को धीरे धीरे एक्यूमुलेट करना है। थोड़ी सा हम लक्ष्मी ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करते हैं दोस्तों। स्मॉल कैप की कंपनी है, इसका मार्केट कैप देखते हैं दोस्तों। इसका मार्केट कैप की बात करें तो इसका 7.38 करोड़ का इसका मार्केट कैप है, एक स्मॉल कंपनी है। उसके बाद इसका पी रेशियो 35.39 है। इसने जो फिफ्ट इसने जो 52 वीक हाई बनाया है वो है 501 और 52 वीक लो इसका 274 का है। और डिविडेंड भी देता है दोस्तों 0.25% का इसने डिविडेंड भी दिया है। तो <clears throat> इसकी अगर हम मैक्सिमम चार्ट की बात करेंगे तो दोस्तों इसने ऑल टाइम हाई 50% के आसपास दिया है, क्योंकि अभी ये न्यूली लिस्टेड कंपनी है दोस्तों, 2021 में ही लिस्ट हुई है। तो आने वाला टाइम स्मॉल कैप कंपनी पहले की ग्रो ग्रो होकर मिड कैप जाती है, मिड कैप से लार्ज कैप जाती है। तो और ये केमिकल का स्टॉक है, केमिकल का बहुत अच्छा फ्यूचर है इंडिया में, आने वाले टाइम को आपके पैसे को मल्टीप्लाई करेगा। तो आप इस स्टॉक में बने रहिएगा। चल आइए चलते हैं दूसरे स्टॉक पे। दूसरा स्टॉक दोस्तों टेक्नोलॉजी से रिलेटेड पे काम करता है, इसका नाम है लेटेंट व्यू एनालिटिक्स। ये भी एक स्मॉल कैप कंपनी है, जो अभी हम जिनकी बातें करेंगे वो सब स्मॉल कैप कंपनी है, ताकि हमें आने वाले टाइम में हमारे पैसा मल्टीप्लाई हो सके, ग्रोथ ज़्यादा मिल सके। छोटी कंपनियों में ग्रोथ होने के चांसेस ज़्यादा हैं, ज़्यादा हैं। तो दोस्तों अगर <clears throat> इसका जब हम ऑल टाइम हाई देखेंगे तो आपको नेगेटिव रिटर्न्स दिखाएगा, 49.11% के इसने नेगेटिव नेगेटिव रिटर्न्स दिखाए हैं, जबकि ये भी एक बहुत ही न्यूली लिस्टेड कंपनी है, 2022 में ही इसका लिस्टिंग आईपीओ आया था, आईपीओ आया था। और इसका हम fifty fifty two week high बताएं तो 617 है, करीब आधे के करीब पहुंच चुका है। 52 वीक लो इसका 205.25 है। एक बहुत ही छोटी मार्केट कैप कंपनी है, इसको आगे इसका भी फ्यूचर बहुत अच्छा है, क्योंकि टेक्नोलॉजी में बहुत अच्छा काम करती है और बाहर विदेशों में भी इसके अच्छे अच्छे काम है। बट अभी पूरा आईटी सेक्टर डाउन है, तो ये स्मॉल कैप कंपनी होने के नाते बहुत नीचे को गिर रही है, गिर रही है। तो इन कंपनियों को धीरे धीरे एक्यूमुलेट करें। अगर आपको टाइम मिले तो अभी थोड़ा एसआईपी में थोड़ा बहुत माल उठा लीजिए और जब और नीचे गिरे तो थोड़ा और उठाइएगा, धीरे धीरे करके इसको एवरेज एंड आउट करिए और इसको कम से कम कम से कम लॉन्ग टाइम पाँच से दस साल का के लिए अपने पोर्टफोलियो में रखिए, आपका पैसा डेफिनेटली ग्रो होगा, बहुत ज़बरदस्त ग्रो होगा। तो लेटेंट व्यू दोस्तों बहुत अच्छी कंपनी है, अभी थोड़ा सा बुरा वक्त चल रहा है, तो बुरे वक्त के साथ जो समय देता है उसको कंपनी भी बहुत अच्छा रिवॉर्ड देती है। इसमें बहुत अच्छा ग्रोथ पोटेंशियल है। तो हम चलते हैं अब तीसरी कंपनी के बाद। जो दोस्तों तीसरी कंपनी, ये भी एक स्मॉल कंपनी है, क्योंकि हम सारी स्मॉल कंपनी की बात कर रहे हैं क्योंकि हमें बहुत ही डिस्काउंटेड रेट्स में मिल रहे हैं, फिफ्टी परसेंट लो तक मिल रहे हैं। तो इन स्टॉकों को हम ने एक्यूमुलेट करना है। तो दोस्तों रूट मोबाइल भी एक बहुत अच्छी कंपनी है जो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कंपनी है और इसका जो मार्केट कैप है ये भी 7.18 करोड़ का है। दस हज़ार से जो भी मार्केट कैप नीचे होती है इनको स्मॉल कंपनीज कहा जाता है, स्मॉल कैप कंपनीज कहा जाता है। इनमें ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी अच्छा होता है। अगर अच्छा परफॉर्म करती है तो आपके हमारे आपके और हमारे पैसे को ये दस गुना तक बढ़ा सकती है और इन कंपनियों को होल्ड करके रखना पड़ता है काफ़ी टाइम तक। और इसके लिए थोड़ा सा जिगरा होना चाहिए इन कंपनीज, क्योंकि कि जब ये गिरते हैं तो बहुत तेज़ी से गिरते हैं और जब बढ़ते हैं तो बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, इसलिए इन कंपनियों को स्मॉल कैप कंपनीज कहा जाता है। तो दोस्तों अगर हम इसके ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो इसके ग्यारह सौ छप्पन इसका ऑल टाइम हाई है, तेईस परसेंट के रिटर्न के साथ अभी भी बना हुआ है, जिसकी मार्केट का सेवन पॉइंट वन एट है, P ratio thirty one point one eight है। डिविडेंड भी देती है दोस्तों, बहुत अच्छी बात है, डिविडेंड भी ये स्टॉक देती है। रूट मोबाइल, रूट मोबाइल इसको आप कॉपी में लिख लीजिए दोस्तों। रूट मोबाइल एक बहुत ही बेहतरीन अच्छी कंपनी है और इसके बारे में आपको थोड़ा सा जानना चाहते हो आप गूगल कीजिएगा तो आपको इसके बारे में सारे बता देंगे, पता लग जाएगा। रूट मोबाइल जो इसके जो इसका आईपीओ आया था, इसकी लिस्टिंग भी ज़्यादा पुरानी है, सब सारी की सारी न्यूली लिस्टेड कंपनी है। 2021 में इसका आईपीओ आया था, तो बहुत ही बेहतरीन ज़बरदस्त कंपनी है। दो दो स्टॉक, तीन तीन स्टॉक करके अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते जाइए और देखिए दस साल के बाद आपका पैसा कितना ten times, ten to twenty times multiply हो जाएगा। तो जो हम अगले स्टॉक की बात करते हैं दोस्तों, अगला स्टॉक जो हमारा है, अगले स्टॉक जो हमारा दोस्तों है वो है हमारा देवयानी इंटरनेशनल लिमिटेड। तो देवयानी भी एक बहुत अच्छा बेहतरीन स्टॉक है जो फूड चेन चलाता है, जिसके काफ़ी आने वाले टाइम, क्योंकि पॉपुलेशन इंडिया का पॉपुलेशन काफ़ी अच्छा है, तो आने वाले टाइम में दिव्यानी जैसी कंपनियों को बहुत प्रॉफिट होने वाला है। तो दिव्यानी का भी जो आईपीओ, ये भी एक नया, दिव्यानी भी एक न्यूली लिस्टेड कंपनी ही है, जिसका इसका आईपीओ भी 2021 में ही आया है, जिसने 215 इसका हाई गया है और 141 इसका इसका लो बनाया है। तो 47 परसेंट के रिटर्न इसने अभी भी दिए हैं। बट दिव्यानी एक लॉन्ग टाइप के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है। अगर आप इसको अपने पोर्टफोलियो में रखेंगे तो आने वाले टाइम में जुबिलेंट फूड की तरह ये भी बहुत अच्छा बना के देगा, क्योंकि इनकी बहुत अच्छी चेन है और काफ़ी अच्छा ग्रोथ पोटेंशियल इन देवयानी इंटरनेशनल में भी लग रहा है। तो धीरे धीरे इन इन स्टॉक्स को भी एक्यूमुलेट करते जाए, आने वाले पाँच से दस साल बहुत सुनहरे हैं। और अभी जब जब मार्केट क्रैश होता है तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी इनमें ऐड करते रहिए और आने वाले टाइम के लिए इन स्टॉक्स को रखिएगा। तो अपने जो लास्ट और आखिरी स्टॉक के, के, के पास चलते हैं, वो है हमारी यसो इंडस्ट्रीज। दोस्तों यसो इंडस्ट्रीज एक केमिकल से रिलेटेड कंपनी है और बहुत ही छोटे और स्मॉल कैप कंपनी है। इसमें रिस्क ज़्यादा है बट आने वाले टाइम में इसमें बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बना के देगा, क्योंकि क्योंकि ये केमिकल की कंपनी है और इसके बहुत ही अच्छे अच्छे है और इसने पिछला टाइम में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। देखिए इसके चार्ट से ही आपको पता लग रहा होगा कि इसने कैसी कितनी ज़बरदस्त ग्रोथ दिखाई है। कुछ ही टाइम में ये अपने पैसों को काफ़ी मल्टीप्लाई कर सकता है। हज़ार से ऊपर के परसेंट, हज़ार परसेंट से ऊपर के इसने रिटर्न्स दिए हैं और काफ़ी अच्छा दस गुना पैसा बना चुका है। इसका जो फिफ्टी टू वीक लो है इसकी दो हज़ार नौ सौ दो हज़ार नाइन्टी नाइन इसका फिफ्टी टू वीक हाई है और इसने जो लो बना कर दिया है वन जीरो फाइव जीरो अपने लो के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। डिविडेंड भी देता है दोस्तों और ये बहुत ही स्मॉल कंपनी है। मात्र 1.6 जो करोड़ एक बहुत ही माइक्रो कैप कंपनी से थोड़ा सा ऊपर है, बट ऐसी ऐसे स्टॉक्स में रिस्क बहुत ज़्यादा है और बट इनमें ग्रोथ भी काफ़ी है। तो अगर आप में थोड़ा सा रिस्क टेकिंग एबिलिटी है तो आप यसो इंडस्ट्रीज़ के साथ जा सकते हैं, क्योंकि जहाँ पे more risk than more profit जो कहते हैं ना, वो इन स्मॉल कैप कंपनियों में ही ये स्मॉल कैप ये जो पोर्टफोलियो है उन्हीं लोगों के लिए है जो थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं और अपने पैसे को काफ़ी मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, दस गुना पंद्रह गुना करना चाहते हैं। तो स्मॉल कैप कंपनी ही आपको इतना पैसा बना के देगी जो स्मॉल कैप से मिड कैप में आएगी, मिड कैप से लार्ज कैप में आएगी, तो इनकी काफ़ी ग्रोथ पोटेंशियल है, ग्रोथ पोटेंशियल है। तो आज हमने इस स्मॉल कैप के बारे में बात करी, चर्चा करी। दोस्तों आने वाले वीडियो में फिर हम कोई नई वीडियो लेके आएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.